Hi everyone, नमस्कार, welcome back to my channel Haridwar family vlogs. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। सुबह सुबह का टाइम है और मेरी पूजा हुई है अभी अभी और आज है संडे, तो सब लेट उठे हैं, लेट लेट सब कुछ चल रहा है। मैंने अपना काफ़ी कुछ काम कर लिया है और नहा कर पूजा कर ली है। तो बस मैंने सोचा चलिए आज सुबह सुबह ही मैं वीडियो शुरू कर लेती हूँ। फिर संडे है, पता नहीं एक बार लेट हो जाए तो फिर लेट ही लेट होता चला जाता है, तो वीडियो शुरू करने का मौका मिले या ना मिले आपसे मिलने का, तो आज सुबह सुबह ही हाय हेलो हो जाए एक बार, फिर जो है व्लॉग तो शुरू हो ही जाता है। तो बस अभी सब कुछ ऐसे ही किचन खाली है, मतलब गैस चूल्हा सब कुछ ठंडा पड़ा हुआ है। तो चलिए पहले मैं आपको थोड़े से भगवान जी के दर्शन करा देती हूँ, आप धूप ले लीजिए, आरती ले लीजिए और फिर जो है चाय बनाएंगे, दिन की शुरुआत करेंगे। एक चम्मच मैंने इसमें चाय पत्ती डाल दी है, एक चम्मच चाय पत्ती डालती हूँ दो कप में, दो कप चाय है ये हमारे दोनों के लिए। और अब मैं इसमें डाल दूँगी अदरक कूट के, तो अदरक डाल दिया है और बस अब चाय को अच्छे से पकाना है। अदरक वाली चाय अभी चल रही है, अब थोड़े दिन बाद जो है अदरक बंद हो जाएगा, फिर हम अदरक की चाय गर्मी में नहीं लेते हैं। तो बस अब अच्छे से चाय को पकाना है। हाँ संडे है इसलिए इन्होंने चाय नहीं बनाई, नहीं तो ये चाय बना देते कई दिनों से पिछले। मैं जब तक पूजा करती हूँ तो ये चाय बना देते हैं, लेकिन आज संडे की वजह से थोड़ा सा जो है लेट उठे हैं सब, और फिर उन्होंने अपनी शुगर वगैरह चेक की है। तो बस अब मैं यहाँ पे चाय बना रही हूँ और फिर बैठेंगे आराम से चाय पियेंगे, उसके बाद देखते हैं ब्रेकफास्ट का क्या करते हैं, कैसे करते हैं। और मैं चाय में बहुत ज़्यादा पत्ती नहीं डालती हूँ, हम बहुत तीखी वाली चाय नहीं पीते हैं, जो मतलब कड़क वाली बोलते हैं जिसको, हम नॉर्मल चाय पीते हैं, ना बहुत ज़्यादा वाइट वाली और ना बहुत ज़्यादा रेड वाली। और सुबह मैं चाय में पानी वानी ज़्यादा नहीं डालती हूँ, डालती नहीं हूँ, बस जो हमारा दूध होता है, दूध हमारे दूध के ऊपर मलाई आ जाती है। आपको पीछे से आवाज़ चल रही होगी, जो है मैंने फ़ोन में कुछ चला रखा है, तो दूध पे से मलाई आ जाती है ना, तो फिर दूध नीचे इतना गाढ़ा नहीं बचता, तो उसकी मैं ऐसे ही चाय बनाती हूँ, उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालती। तो बस दो कप मैंने यहाँ पे दूध लिया है, एक चम्मच चाय पत्ती डाल दी है और अदरक डाल दिया है। अब अच्छे से इसको पका लेना है।
और चाय जो ज़्यादा कड़ी हुई मतलब पकी हुई होती है ना, वही ज़्यादा अच्छी लगती है। और जब तक ये चाय पे आपको झाग दिखाई देंगे, जब तक हमारी चाय पकती नहीं है अच्छे से, जब बिल्कुल झाग ख़त्म हो जाए, चाय नीचे नीचे पकने लगे, तब जाके चाय अच्छी पकती है। और यहाँ पे मैं इंडक्शन पे चाय बना रही हूँ। और हाँ, एक दिन इंडक्शन से मुझे याद आया कि किसी ने पूछा था कि बहुत ज़्यादा बिल आता होगा। बिल्कुल नहीं, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, बहुत ही नॉर्मल सा फ़र्क पड़ता है, बहुत ज़्यादा नहीं। इतनी ज़्यादा जो है बिजली ये नहीं लेता है। और मैं इतना काम करती भी नहीं हूँ इस पर, मैं सिर्फ चाय और दूध दो ही काम करती हूँ, या फिर कभी चावल बना लेती हूँ। अगर मुझे खुले बड़े भगोने में चावल बनाने हैं तो वो बना लेती हूँ। बहुत ज़्यादा काम मैं इंडक्शन पे नहीं करती, सब्ज़ी वगैरह नहीं बनाती हूँ, पराठे वगैरह, रोटी तो खैर अच्छी बनती नहीं है इस पर क्योंकि सिकती नहीं है, तवे पे ही होती है। तो बस यही सब काम करती हूँ। हाँ, जितनी बार चाय बनेगी वो इस पे बनेगी, दूध होगा जो मेरा दूध वाला दूध देके जाएगा वो भी इसी के ऊपर करती हूँ, और बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं तो इसको करीब चार साल से यूज़ कर रही हूँ, बल्कि अब तो ये पुराना हो गया है, काफ़ी कुछ इसमें जो है चेंज भी कराना पड़ा, मतलब ठीक कराना पड़ा, एक दो बार फॉल्ट आया है इसमें, लेकिन चार साल हो गए हैं। तो चलिए, ये बात मुझे आज ध्यान आ गई। यहाँ पे कोई ज़्यादा जो है बिजली नहीं लेता है, नॉर्मल सा ही काम चलता है, वो थोड़ी सी बिल पे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है मतलब। तो बस बातों ही बातों में देखिए हमारी चाय भी जो है अब अच्छे से पक गई है, और जैसे ही बर्तन इसके ऊपर से उठता है तो ये टी टी की आवाज़ <laughs> करने लगता है कि अब मैं खाली चलने लगा हूँ। देखिए अब चाय की ये पहचान हो गई है कि चाय हमारी झाग बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं और चाय बहुत अच्छे से कड़ चुकी है, मतलब पक चुकी है। बस इनकी चाय मैं छान दूंगी और फिर अपनी में चीनी डाल दूंगी एक चम्मच। चलिए तो अब पहले मैं इनकी कप में डाल देती हूँ, फिर अपनी में चीनी डाल देती हूँ। तो लीजिए चाय हमारी बन गई है। और जब तक मेरी चाय चीनी डालने के बाद पकती है तब तक इनकी चाय में जो है मलाई आने लगती है, ये वाली। तो ये मैं अपनी में डाल लेती हूँ क्योंकि इनको फिर अच्छा नहीं लगता। चलो जी, चाय हमारी हो गई है तैयार। अब हम बैठ के पियेंगे चाय आराम से और फिर मिलूँगी आपसे ब्रेकफास्ट के टाइम पे।
यहाँ पे किचन में आ गई हूँ और सबसे पहले जो है मैं आटा बनाने की तैयारी करूँगी। और काफ़ी देर बाद मैं किचन में आई हूँ क्योंकि मेरे सर में हो गया था बहुत ज़्यादा दर्द। पहले भी था, आपको मेरी आवाज़ से लग रहा होगा, मेरे थोड़े से चेहरे पे भी ना स्वेलिंग सी थी, लेकिन मैंने बताया नहीं था। मैंने चलिए तो रोज़ का काम है, होता ही रहता है, लेकिन अब मुझे बहुत ज़्यादा हो गया था। फिर थोड़ी देर बाद ही चाय पीने के बाद ही तो फिर मुझे दवाई खानी पड़ी थी और पंद्रह बीस मिनट मुझे आराम भी करना पड़ा है, तब जाके मैं किचन में आई हूँ।
और बस यहाँ पे मैंने आटा लिया है, हल्का सा उसमें नमक डाला है और गुनगुने पानी से आटा अपना लगा लिया है। ज़्यादा गर्म पानी नहीं लेती हूँ, ज़्यादा ठंडा भी नहीं लेती हूँ। ठंडे पानी से ना आटा फिर थोड़ा सा चीड़ा चीड़ा होने लगता है सर्दी के मौसम में। हालांकि अब सर्दी है नहीं तो हल्का सा गुनगुना लिया है। और जब तक मैंने मूली पील करके रख दी थी, श्रेय ने इनको ग्रेट कर दिया है और मैंने इनका पानी अच्छे से निचोड़ लिया है। मीडियम वाला जो ग्रेटर होता है उस साइड से मैंने इनको ग्रेट किया है। और बस यहाँ पे अब मसाले डालेंगे, नमक डाल दिया है टेस्ट के हिसाब से और थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है, धनिया पाउडर एक चम्मच, अमचूर पाउडर एक चम्मच और थोड़ा सा गरम मसाला। तो बस ये सारे मसाले मैं इसमें डालने वाली हूँ। और फिर इसमें डाल दूँगी मैं दो प्याज जो मैंने चॉपर में चॉप कर ली हैं, बिल्कुल बारीक बारीक, मीडियम साइज़ की, छोटे साइज़ से की ही प्याज थी, आप बड़े साइज़ की हो तो एक ले सकते हैं। और मूली में प्याज का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, खाली मूली के पराठे इतने टेस्टी नहीं बनते हैं। और मुझे बनाना कुछ और था, लेकिन फिर सर दर्द की वजह से मैंने अपना प्रोग्राम चेंज कर दिया और फिर जल्दी बनने वाला जो है ब्रेकफास्ट बनाना मैंने शुरू कर दिया। और यहाँ पे मुझे कलर इसका अच्छा नहीं लग रहा था वाइट वाइट, तो कलर के लिए मैंने इसमें डाल दी है कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच। और अब कलर देखिएगा इसका कितना अच्छा आएगा और बहुत ही टेस्टी सी हमारी स्टफिंग बनके तैयार होगी पराठे के लिए। और किसी सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं है, किसी स्पेशल चीज़ की ज़रूरत नहीं है इन पराठों के आगे, बहुत ही टेस्टी ये पराठे बनते हैं। और वैसे भी आज संडे है तो मेरे यहाँ हमेशा हेल्दी ब्रेकफास्ट बनता है, फिर दोपहर का जो है हल्का फुल्का बनता है, फिर शाम को अच्छा खाना बनता है। क्योंकि संडे में थोड़ा लेट होता है सब, तो फिर दो बार का टाइम इतना बचता नहीं है कि दो बार अच्छे से खाना बन सके। हाँ, ये ऑफिस जाते हैं तो फिर सुबह बनता ही है और फिर लंच हल्का बनता है, तो इस तरह से होता है। और एक रोटी मैं ऐसे ही तवे पे डाल दूँगी। और मुझे याद आया इस पे जो है कमेंट आया था कि आप एक रोटी प्लेन क्यों बनाते हो, क्या रीज़न है इसका। तो रीज़न ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं सुबह के टाइम एक रोटी गाय की निकालती हूँ और वो रोटी मैं इसलिए खाली करती हूँ, मतलब बनाती हूँ खाली, क्योंकि आपने देखा अभी मैंने मूली में प्याज डाला है और प्याज वगैरह गाय को नहीं दिया जाता, तो इसलिए मैं सिंपल जो है रोटी गाय की एक निकाल देती हूँ। बस ये रीज़न है और कोई भी रीज़न नहीं है कि मैं पहले रोटी क्यों बनाती हूँ। मैं गाय की निकालती हूँ, सिंपल पराठे बनाती हूँ तो मैं पराठा ही निकाल देती हूँ, तो इसलिए। और बस दो लोई मैंने बेल ली है हाफ हाफ करके। ये पराठे डबल बनते हैं, सिंगल नहीं बनते हैं और मुझसे तो बिल्कुल नहीं बनाए जाते। हाँ, अगर हम मूली की स्टफिंग थोड़ा सा फ्राई करके बनाते हैं थिक वाली, तो उससे तो सिंगल बन जाएंगे, लेकिन ये डबल ही बनते हैं कच्ची मूली के जो होते हैं।
और कच्ची मूली के भी ये प्याज के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और बस हल्का सा मैंने इसको हाथ से पहले कर लिया था और फिर हल्के हाथ से इसको बेलना होता है। और देखिए कितना अच्छा सा हमारा पराठा बिल गया है, बहुत ही बढ़िया। लेकिन पहले जैसे ही हम स्टफिंग भरते हैं और फिर दूसरी जो है रोटी उसके ऊपर डाल के अच्छे से बंद करते हैं तो फिर उसको थोड़ा सा ना हाथ से कर लें। अगर हाथ से थोड़ी सी रोटी बना लेते हैं तो फिर वो बेलन से आराम से जो है इजी तरीके से बिल जाती है। मैं ऐसे ही करती हूँ हमेशा, चाहे मेरा आलू का पराठा हो चाहे फिर मूली का पराठा हो। और देखिए पराठे तो ये फुले फुले बनेंगे ही क्योंकि ये डबल हैं, ऊपर नीचे इनके अलग अलग रोटियाँ हैं और बीच में मूली की स्टफिंग है। तो एक पराठा मीडियम आंच पे बहुत ही अच्छा सा क्रिस्पी सा मैंने सेक लिया है और पापा को लेट हो रहा है तो सबसे पहले मैं पापा को देने वाली हूँ, इसलिए झटपट से मैं यहाँ पे बना रही हूँ, नहीं तो मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था इस टाइम पे कुछ काम करने का। लेकिन पापा का थोड़ा सा जो है रूटीन सेम ही रहता है रोज़ का, ऐसा नहीं है कि आज संडे है तो लेट हो जाएगा। तो बस अब मैं फटाफट से पराठे बना लूँगी और पापा के लिए चाय बनाने के लिए रख दी है, साथ साथ चाय बन जाएगी और चाय के साथ पराठे सर्व करूँगी। ये दही से लेंगे, ये पापा चाय से लेंगे। तो ऐसे होता है हमेशा, सब कुछ अलग-अलग होता है मेरे यहाँ। और एक बार कमेंट आया था कि आप एक ही तरह का खाना बनाया करिए, एक ही आटे की रोटी, तो जॉइंट फैमिली में ऐसा नहीं होता है कि सब कुछ जो है ज़ोर ज़बरदस्ती करी जाए कि एक ही खाओ, ऐसा नहीं होता है। बुज़ुर्ग हैं तो सब तरह का ध्यान रखना पड़ता है। और इतनी फैमिली है छः लोगों की, तो छः लोगों का क्या है कि मिक्स आटे से काम बिल्कुल भी नहीं चलेगा और ना ही कोई खा पाएगा। बहुत हार्ड रोटियां होती हैं हमें, तो बुज़ुर्ग नहीं खा पाएंगे। तो देखिए पराठा कितना अच्छा सा बना है, बहुत ही टेस्टी से पराठे बने हैं। और फिर मैंने इनके लिए भी प्लेट लगा दी है। ये दही से लेने वाले हैं और आज प्लेट भी थोड़ी सी मैंने चेंज कर दी है <laughs> जिससे कि हमारा ब्रेकफास्ट और ज़्यादा जो है देखने में फिर टेस्टी लगे, खाने में तो टेस्टी है ही। नींबू का अचार है, सिंपल दही है और मूली प्याज का मिक्स पराठा है। तो आइए आप लोग भी हेल्दी सा ये ब्रेकफास्ट कर लीजिए, बहुत ही टेस्टी होता है सच में, किसी सब्ज़ी की किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। और आज संडे है तो संडे का फ़ायदा उठाया जा रहा है। हालांकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, लेकिन ये अपना काम कर रहे हैं, मैं थोड़ा सा बीच में रेस्ट कर रही थी। और अब तो खैर मैं भी उठ चुकी थी इस टाइम पे, ये अपना बाहर का थोड़ा सा काम करके आए हैं और फिर ये आज काम हो रहा है। देखिए कब की फ़ोटो रखी हुई है फ्रेम होने के बाद, लेकिन जब से रखी हुई थी संडे का वेट था कि किस दिन संडे आएगा और किस दिन इनका जो है काम होगा। बच्चे अभी इस तरह के काम नहीं कर पाते हैं, बच्चे करते भी बहुत हैं लेकिन ऐसा काम बच्चे नहीं कर पाएंगे। ये बहुत ही नाजुक काम है, ये करेंगे। तो बस इन्हीं के जो है इंतज़ार में, संडे के इंतज़ार में ये काम हमारा उस दिन से रखा हुआ था और आज हमारे जो है ये सारे फ़ोटो फ्रेम लग जाएंगे।
और मैं इस टाइम अपने किचन का काम कर रही थी, क्योंकि किचन मैंने साथ साथ नहीं समेटी थी। फिर मैंने बीच में रेस्ट किया और उठ के फिर अपनी किचन का जो है काम करने लगी हूँ। बर्तन वगैरह मैंने ऐसे ही छोड़ दिए थे और बीच बीच में मैं इनको भी देख रही हूँ यहाँ पे। और उधर वाले फ्रेम सारे लग गए हैं। अब आई है इसकी बारी, जो कि मेरी शादी का फ़ोटो है और ये छोटे वाला है, इसको रखने के लिए बनवाया था, लेकिन उनसे मिस्टेक हो गई और ये भी उन्होंने टांगने वाला ही बना दिया, तो इसके लिए जगह ढूंढनी पड़ी और ये वाला हमने इस दीवार पे लगा दिया। अब आई है बड़े वाले फ़ोटो की बारी, तो बड़े वाला जो हमने फ्रेम बनवाया है वो हम अपने दूसरे वाले बेडरूम में लगा रहे हैं। ये जो हमारे बेड के एकदम सामने की दीवार है टीवी के ऊपर, तो ये हमने यहाँ पे लगाया है। और ये जो है सीधा या फिर थोड़ा बहुत टेढ़ा तिरछा तो नहीं रह गया, तो उसके बारे में बात कर रहे थे। और ये फ़ोटो हमने यहाँ पे लगाई, तो बताइएगा कैसी लगी ये फ़ोटो। तो लगाने का काम तो कंप्लीट हो चुका है। कब से वेट था कि कब लगेंगी और कब हम इनको ऐसे देख पाएंगे। तो देखिए इस तरह से डिज़ाइन बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है मुझे तो। आप भी बताइएगा कि कैसा लगा ये डिज़ाइन इस तरह से। और इसमें कुछ भी नहीं लगा, बहुत ही थोड़े से बजट में, जो बजट भी कुछ नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा कुछ लगता है। और मेरे रूम का makeover हो गया, बेडशीट वगैरह मैंने सब चेंज कर दी है और वो वैलेंटाइंस डे वाली हटा दी है, रेड वाली, वाइट वाली। और बस इधर ये है और रूम का makeover बहुत ही अच्छे तरीके से हो गया है। तो बताइएगा कैसा लगा आपको मेरा ये रूम का makeover.
हाँ जी, तो अब मैं आपसे काफ़ी टाइम बाद मिल रही हूँ, क्योंकि फिर मेरी थोड़ी सी तबीयत आज डाउन हो गई थी और सुबह भी डाउन ही थी, पर मैंने बताया नहीं था क्योंकि मुझे वीडियो आज बनाना था, मेरे पास कोई वीडियो था भी नहीं और संडे है तो संडे के दिन तो मैं वीडियो बनाती हूँ मोस्टली, तो इसलिए तो सोचा चलिए तबीयत तो इधर उधर होती रहती है। सर दर्द था थोड़ा सा था और थोड़ी थोड़ी ठंड लग रही थी, तो इसीलिए मैंने जो है अपनी आज वूलन की कुर्ती पहनी थी ब्लैक वाली। मुझे इसको उठा के रखना है, अब सीज़न जो है जा चुका है। मैंने सारी कुर्तियाँ, मोटे सूट अच्छे से वॉश करके कंफर्ट लगा के जो है धुल दिए, सुखा दिए और ये बची हुई थी अभी, ये काफ़ी टाइम की रखी थी, मैंने नहीं पहनी थी, तो मैंने सोचा चलिए आज इसको थोड़ी देर के लिए मैं पहन लेती हूँ। और होगा तो कहीं बाहर जा सकते थे आज संडे, मेरा मन था कि आज बाहर जाएंगे हम, कुछ काम भी था थोड़ा बहुत, तो फिर मेरा मन हुआ ही नहीं, बस सब चेंज हो गया प्रोग्राम। तो मैंने सोचा था कि चलिए दोपहर तक मैं इसको पहन लेती हूँ, सुबह ठंड है थोड़ी सी और फिर दोपहर को चेंज कर लूँगी जब बाहर जाऊँगी, लेकिन मैं बाहर नहीं गई हूँ। फिर आ, मिली आपसे बहुत टाइम बाद हूँ, मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, बीपी लो था और ठंड लग रही थी, चक्कर से आ रहे थे थोड़े थोड़े।
सर दर्द था। सर दर्द सुबह था, लेकिन मैंने आपको नहीं बताया था क्योंकि चलिए मैंने तो होता ही रहता है सबके साथ, सिर दर्द वगैरह तो होता रहता है थोड़ा बहुत तो इसलिए। लेकिन फिर मुझे बहुत ज़्यादा हो गया और फिर मैंने दवाई खाई, थोड़ी देर लेटी, तब जाके मैंने ब्रेकफास्ट बनाया। ब्रेकफास्ट बनाना ज़रूरी था, हालत नहीं थी इतनी जल्दी, लेकिन बस पंद्रह बीस मिनट लेटी थी। फिर पापा का खाने पीने का टाइम हो रहा था, जब घर में बुज़ुर्ग होते हैं ना तो फिर बहुत सोचना पड़ता है। हम जो है हस्बैंड वाइफ हों, बच्चे हों तो हम तो कर लेते हैं या हस्बैंड बच्चे कर लेते हैं, मतलब कर लेते हैं, ये नहीं कि वो खुद बना लेते हैं, बनाते नहीं हैं, ब्रेड खा लेते हैं या फिर जो है लेट खा लेते हैं, ऐसा चल जाता है। लेकिन जब हमारे घर में बड़े बुज़ुर्ग होते हैं ना तो थोड़ा सा सोच समझ के जो है करना पड़ता है काम। और फिर सबके घर की कहानी थोड़ी सी अलग होती है, मेरे घर की कुछ अलग है। और बर्तन किचन सब ऐसे ही छोड़ के फिर मैं लेट गई थी और फिर मैं उठी हूँ थोड़ी देर के बाद और फिर अपने बर्तन वगैरह किए, दूध बॉयल किया, मक्खन बनना था, मलाई रखी थी वो किया, तो फिर मैंने वो अपना सारा काम किया। थोड़ा दवाई लेने के बाद हो जाता है राहत, रेस्ट मिलता है, लेकिन वो नहीं है कि मन नहीं रहा। फिर मुझे बाहर जाना था, आज बच्चों की टी शर्ट वगैरह लानी थी, क्योंकि बढ़ती उम्र के बच्चे हैं और लेंथ ठीक ठाक है भगवान की दया से, मेरे बच्चे इसी तरह से फलते फूलते रहें। तो उनका जो है लेंथ बढ़ रही है तो कपड़े छोटे हो जाते हैं, सीजन टू सीजन जो है उनके कपड़े छोटे होते रहते हैं। तो अब ऐसा कुछ मिल नहीं रहा था, अभी हाफ टी शर्ट वगैरह पहनी नहीं जा रही हैं और फुल उनके पास कम थे, तो बस सोचा था कि उनके लिए टी शर्ट वगैरह लेके आएंगे जाएंगे। मैं भी निकल जाऊंगी थोड़ी देर, वैसे तो बच्चे पापा इनके ले आते हैं, इतने बड़े हो रखे हैं, लेकिन मेरा था कि चल मैं भी चली जाऊंगी थोड़ी देर के लिए, मन थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है, हर टाइम काम घर काम घर बस यही रहता है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, फिर मेरा मन बिल्कुल नहीं हुआ। अब तो मैं आपको दोपहर के बाद मिल रही हूँ। इनकी खिचड़ी भी बना दी मैंने मूंग की दाल की, और ये गए हैं बाहर, मतलब मार्केट गए हैं ज्वालापुर। तो ये ज्वालापुर से लेके आएंगे अपनी टी शर्ट। तीनों को भेज दिया है मैंने, श्रेणी जा रहा था कि मम्मी यही लेके आए, मैंने तीनों लेके आओ अपनी अपनी पसंद की, अच्छे से जो है ट्राई करके। तो बस ये गए हैं, कल मैं आपको दिखाऊंगी जो जो भी ये लेके आएंगे। तो बस आज की वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ, ज़्यादा आगे इसको लेके नहीं जाऊँगी। और हाँ, बताइएगा ज़रूर कि makeover मेरे रूम का आपको कैसा लगा, और वो भी बिल्कुल लो बजट में, जिसमें कुछ ज़्यादा नहीं लगा। लेकिन बस ये है कि हम सोचते नहीं हैं या टाइम नहीं दे पाते हैं, जो भी आप समझें। तो थोड़ा सा अगर कोई बहुत ही ज़्यादा पैसे का काम होता है तो देखिए वो तो हम जैसे लोगों को सोचना पड़ता है, हम बहुत ही मिडिल क्लास लोग हैं, तो बहुत सोच समझ के हमें देख के चलना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि हमारा कुछ मन हुआ और हम फटाफट से निकले और लेके आ गए, ऐसा नहीं होता है हमारे यहाँ।
मतलब सोच के, विचार के, अच्छे से बजट बना के तब हमें निकलना पड़ता है कुछ करने के लिए, आगे बढ़ना पड़ता है मतलब। लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं था, बहुत छोटा सा काम था जो हम नहीं टाइम दे पा रहे थे, हम नहीं कर पा रहे थे। और मुझे आज बहुत खुशी मिली है कि इतने से में इतना अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा। तो बताइएगा आपको कैसा लगा। तो बस अब मैं इस वीडियो का एंड करती हूँ। अगर कहीं भी थोड़ी सी भी अच्छी आपको कोई भी क्लिप मेरी वीडियो की लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर अभी तक नहीं किया है। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल का आइकन आता है, बेल का जो है निशान आता है, तो उसको प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। एकदम फ्री होता है और उससे आपको मेरे आने वाली हर वीडियो का notification आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएगा। तो चलिए मिलूंगी कल आपसे एक अच्छी सी प्यारी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.